हेलो एंड वेलकम स्वागत है आपका समाजी ग्यान पे आज हम जोग्रफी क्लास एड़ चैप्टर फाइव हुमन रिसोर्स करेंगे हुमन रिसोर्स का मतलब क्या है मानव संसाधन ठीक है people are a nation's greatest resource nature's bounding become significant only when people find it useful it is people with their demands and abilities that turn them into resource hence human resources is the ultimate resource healthy educated and motivated people development resources as per their requirement human resources like other resources are not equally distributed over the world they differ in their educational level age and sex their numbers and characteristics also keep changing अब मैं आपको इस चीज को समझाती हूं human resource का क्या मतलब है source का मतलब होता है source का मतलब होता है साधन किसी भी चीज के लिए साधन example है जैसे आप है आप स्कूल जाते हो पढ़ने के लिए तो क्या साधन लगते हैं घर से स्कूल जाने के लिए आप कोई vehicle लेते होगे पापा छोड़ कर आते होंगे इस्कूटर से या bike से या cycle से या पैदल जाते होगे आप वहां तक जाने के लिए रिक्षा ले रहे हो आर टीवी ले रहे हो या bus ले रहे हो यह क्या है यह याता-यात के साधन है मतलब आपको movement करने के लिए साधन है ठीक है और resources sources मतलब साधन पढ़ने के लिए हमें साधनचीय कॉपी, पैन, किताब, टीचर, टीचर को ब्लैक बोर्ट, चॉक, ऐस तरह की चीज़े चाहिए, जिनसे वो कम्यूनिकेट कर सके, आपको कोई कंसेट समझा सके, राइट, अब सोर्सिज हैं छोटे लेवल पे, और रिसोर्सिज हैं बड़े लेवल पे, जब हम सोर्सिज की बात करते हैं, आपकी पहली टीचर आपकी मदर है, उन्होंने बताया, आ, आ, इ, कैसे लिखते हैं, चॉक कैसे पर करते हैं, शुरू में आपने आड़ी तेड़ी लाईने बनाई और उसके बाद वर्ड को पहचान कर, उसको लिखना शुरू किया, यह आपकी एक, तो यहाँ पर क्या है, जब छोटा है, तो सोर्स है, और जब बड़ा है, हम वास्ट स्केल पर बड़े स्केल पर बात करते हैं, तो वो रिसोर्स या संसाधन कहे जाते हैं जैसे यहाँ पे क्या है educational resources हैं तो उसमें क्या है आपको यह बताया जाता है कि आपके area में कितने school हैं कितने primary हैं कितने senior हैं कितने co-education हैं कितने individual हैं कि सरफ boys के हैं या girls के हैं समझा रही है यह चीज तो अब यहाँ वो यह कहना चाह रहा है कि people are nation's greatest resource किसी भी देश में रहने वाले लोग उस देश का संसाधन होते हैं कैसे होते हैं संसाधन देखिए एक simple concept है demand और supply की demand कौन करते हैं इंसान demand करते हैं supply कौन करता है इंसान ही supply करते हैं आपके घर में रहने वाले लोग जो आपके father है mother है brother है कोई बड़ा और भाई बेन sister वगयरा होंगे अगर वो income generate कर रहे हैं तो कोई न कोई काम perform कर रहे हैं जिसके बदले उनको अच्छा होता है level अच्छे होने का मतलब कि आपकी पर्चेजिंग पावर बढ़ती है आप ज्यादा चीज़ें खरीच सकते हो ठीक है और इसी तरह जब एक देश के बहुत सारे लोग काम करते हैं किसके लिए काम करते हैं देश की बढ़तरी के लिए काम करते हैं तो वह हर तरह का काम करते हैं कोई रोड बना रहा है कोई बिल्डिंग बना रहा है कोई जो उस चीज को यूज कर रहा है रोड यूज करते हैं रोड पे टेक्स देते हैं आप ही अपने लिए एक व्यवस्था करते हैं government के truth यह सारा जो भी कुछ आपको ताम जहम दिख रहा है यह सब आता है human resources के अंदर करने वाले भी आप ही हैं और उस चीज का benefit उठाने वाले भी आप ही हैं एक देश में रहने वाले अलग-अलग level के age level के बच्चे prod ऐसे लोग जो बूढे हो गए हैं और ऐसे लोग जो income generate कर रहे हैं mostly 25 साल से लेके और 60 साल तक 60 साल retirement की एक normal age है एक common phenomena में बता रहे हूँ तो 60 साल तक के लोग जो है वो income generator group के अंदर आते हैं कि वो कुछ न कुछ करके कोई न कोई रोजगार करके पैसा कमाते हैं और अपने घर में परिवार में खर्च करते हैं उनके पास एक purchasing power होती है ठीक है छोटे बच्चे हैं जो जीरो से लेके पांस साल के छे साल के वो किसी तरह के earner नहीं होते वो कुछ कमाते नहीं है लेकिन वही आके हमारे आगे की उसमें क्यों हम कहते हैं हम जो कुछ करें अपने future generation के लिए कर रहे है future generation कौन है आप लोग है आज आप study कर रहे हो कल को आप earn करोगे इसलिए ये human resource के अंदर आता ह human resource एक किसी भी देश के अंदर बहुत एहम रोल करती है अदा जो किस देखा जाता है कि देश किस condition में है current की situation में भारत जो है वो एक जवान country है जवान country का मतलब कि इस समय इंडिया की population जो है वो 25 से लेके 60 के बीच या 45 के बीच के जो लोग है वो maximum है मतलब earner group ज्यादा बड़ा है तो इसलिए आप जितनी भी news सुनोगे जितना भी कुछ आप जानोगे तो आप ये चीज़ नोटिस करना कि हर जगा आपको Indian breed मिलेगी all over world में और वो लोग क्या है वो perform कर रहे हैं कुछ न कुछ politics में भी वो perform कर रहे हैं tax pay करते हैं तो वहां की जो economy है उसमें अपना contribute करते हैं इसके अलावा वहां के जो decision making है वो pressure group की तरह काम करते हैं दबाव समीतियों की तरह काम करते हैं ठीक है people are nation's greatest resource एक देश के जो लोग है वो वहां के क्या है संसाधन है महान संसाधन है nature क्या है significant only when people find it useful एक स्वाभाविक प्रकृति है कि जो इस्तमाल के लायक है जिसका आप कोई फायदा उठा सकते हो या जो आपको फायदा पहुंचाता है उसको आप किस category में रखते हो उसको आप asset की category में रखते हो asset क्या होता है asset होती है वह चीज जिससे आपको फायदा है suppose आपकी जेब में 100 रुपे है यह आपकी asset है आपके पास बहुत ताकत है और आप अपनी ताकत के बल पे कुछ कमा सकते हो कोई एक मजदूर है जो कोई एक skill जानता है वह skill जो है वह उसकी asset है क्यों वह skill से income generate कर सकत है nimminting करता है या बहुत अच्छा धरवाज़ा बनाता है बढ़ाई का काम करता है या कपड़ा अच्छा weaving करता है दरजी का काम करता है तो जो उसका skill है वह उसका asset है मतलब यह उसके पास में एक ऐसी कला है जिसकी वज़ा से वो पैसा पैदा कर सकता है ठीक है उसके बाद में is with their demands ability and ability that turn them into resources ठीक है ना आप कुछ खरीदते हो और आप कुछ बेशते हो पूरे society में आप देखोगे जिसको भी पूरे society का काम चल रहा है ठीक है कोई कपड़ा बेच रहा है कोई कऊई कोई मशीन की चीज बेच रहा है और यह सब एक दूसरे के यूज की चीज़े हैं तो लोगा खरीद भी रहे हैं और इसको बेच भी है और इसलिए यह रिसोर्स क्या रिसोर्स है यह human resource है क्यों क्योंकि आदमी तो खरीद रहा और आदमी बेच रहा आपने कभी किसी गाय भैस को कपड़ा खरीदते देखा है उसको जरूरती नहीं है ठीक है अब यहां पर आता है है Hence human resources is the ultimate resource healthy educated and motivated people developed resources as per their requirement इंसान के पास वो capability है वो शमता है कि वो अपनी जरूरतों के हिसाब से चीजों में modification फिर बदल कर लेता है ठीक है आप कोटेशन सुनी होगी अविशकार अविशक्ता की जनिन ही है जैसे आपको चीजें की जरूरत पड़ेगी तो उस इसाब से आप क्या करोगे कुछ न कुछ जुगाड कर लोगे ठीक human resources like other resources are not equally distributed over the world यह ऐसा संसादन है humans कैसे रहते हैं depend करता है कि वो जगा कैसी है डिपेंड करता है वहाँ पानी की supply कैसी है डिपेंड करता है कि वहाँ बाकी के जो survival के इंतिजाम है वो किस तरह के है जहां आसानी से सब कुछ मिल जाता है लोग वहाँ जादा बसते हैं जहां थोड़ा tough है वहाँ लोग कम बसते हैं ठीक है जैसे आप देखो राजस्तान म available है तो लोग यहाँ जादा बसते हैं रोजगार भी असानी से मिलता है पैसा कमा सकते है पैसा खर्चा भी कर सकते हैं चीजह हिखटी कर सकते हैं उनको कहीं और प Seit ताकि अपनी इंकम बढ़ा सकते हैं तो मतलब हर चीज की फैसिलिटी है यहां पर और जहां ऐसी फैसिलिटी रहेगी वहां लोग ज्यादा बसेंगे यानि वहां की डेंसिटी जो है पॉपिलेशन की वह ज्यादा होगी डेंसिटी का मतलब होता है घनत भूप बसावट ठीक ह of population, बतलक जनसंख्या का विस्तार या बत्वारा, the way in which people are spread across the earth surface is known the pattern of population distribution, more than 90% of the world's population lives in about 30% of the land surface, the distribution of population in the world is extremely uneven, लोगों की जो इनका विस्तार है या इनका जो distribution है बत्वारा है वो कैसा है, uneven है, 90% population जो दुनिया की है, वो 30% land पे ही रह रही है, इसके अलावा जो बाकी का land है वो खाली पड़ा है, क्यों खाली पड़ा है, या तो वहाँ की condition ऐसी है, बहुत extreme है, या तो वहाँ मरुस्थल है, या पहाड है, या बरफीला इलागा है, जहां जीवन या पन की सुविधाय नहीं है, तो लोग वहाँ पे नहीं बसते हैं, और इसके अलावा, एक condition और भी है, कि जब कोई जगा है, जहां पे war zone है, लड़ाई चल रही है, तो लोग क्या करेंगे, वहाँ से भी छोड़के, कोई ऐसा इलाका है, जहां हमेशा ही लड़ाई चलती रहती है, जैसे Syria, Lebanon वाला इलाका जो है, यहां पिछले कई सालों से, मतलब मैं बच्पन से सुन रहे हूं, तो यहां पर रोजी बवाल रहता है, जगड़ा चलता रहता, लड़ाई जगड़े, बम और गोलियां चलती रहती है, तो ऐसे इलाके में जहां जीवन जो है वो uncertain है, आप कभी भी मर सकते हो, तो ऐसे कभी भी मर सकने वाली stage में कोई रहना नही जाता है, तो ऐसी जगह पर भी बसावट effect करती है, कम लोग बसते हैं, यहां बसाने के लिए लोग इदर उदर से क्या किये जाते हैं, चुराये जाते हैं, hijack किये जाते हैं, बंदी बनाके इनको यहां पर रखा जाता है, torture किया जाता है और फिर बंदूग थमा दी जाती ह उनके हाथ में, some areas are very crowded and some are separately populated, the crowded area are south and south east Asia, Europe and north eastern North America, very few people live in high latitude areas, tropical desert, high mountains and areas of equatorial forest, अब यहां पर आप देखो कि यह जिस जिस area को क्या है, एक बार इसको map पर जरूर देखना, North America है, Europe है, Asia है, North Eastern यह है, यह ऐसी areas हैं, जहां पर लोग जादा रह रहे हैं, और बहुत कम लोग रहते हैं, high latitude areas में, high latitude areas का मतलब कि जहां extreme है, गर्मी है, तो extreme है, सर्दी है, तो extreme ह है, हमेशा धूली उड़ती रहती है, कुछ उगता ही नहीं है, तो ऐसी जगह पर क्या है, थोड़े बहुत आदिवासी रहते हैं, जिनों ने अपने शरीर को उस area के हिसाब से धाल लिया है, और वो छोटे मोटे शिकार विकार करके और जैसे तैसे करके वहां पर सर्वाइ जंगल है, जो विशुवरित रेखा के आसपास है, क्योंकि यहां पर क्या है, रोज बारिश होती है, एक्स्ट्रीम हीट होती है, पानी जो है, वो उड़ता है, फिर बरसता है, एक तरह से चिप-चिपा environment रहता है, और कई जगह ऐसा है, जो desert का area, तो कई सालों तक बारिश people live north of the equator than south of the equator, almost three quarters of the world's people live in two continent, Asia and Africa, सबसे ज़्यादा लोग कहा रह रहे हैं, Asia और Africa में रह रहे हैं, 60% of the world's population stay in just 10 countries, all of them have more than 100 million people, ठीक है, 60% यानी 60% मतलब आधे से भी ज़्यादा जनसंख्या जो है, सिरफ बीच के area's में रह रही हैं, जो की 10 countries के अंदर divide हैं, और यहाँ पे 100 million के आसपास लोग रहते हैं, यह एक नीचे आप चार्ट देख रहे हो, इस चार्ट में बता रखाए कि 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 population millions में हैं, तो इसमें India का number है second, चाइना का number है पहला और USA का है, फिर इसके बाद में, सारे देश जो है, यह इनी उसमें ज्यादतर रहते हैं, ज्यादा लोग इसी area में रहते हैं, और यह सारा area क्या है, या तो अफ्रीका में है, या एशिया में, density of population, जैसे मैंने अभी पहले आपको बताया, density का मतलब है घनत्व, या बसावट, ठीक है, population density in the number of people living in a unit area of the earth, it is normally expressed as per square kilometer, the average density of population in the whole world is 51% per square kilometer, South Central Asia has the highest density of population followed by East and Southeast Asia, जैसे मैंने आपको पहले बताये कि जहां का environment अच्छा होगा, बहुत सारी सुविधाई होंगी, पानी की, बिजली की, health की सुविजा, education की सुविधा, लोग बहाँ ज्यादा बसेंगे, और जहां का climate अच्छा नहीं होगा, uncertain होगा, तो ऐसी जगा पे लोग क्या करेंगे, कम बसेंगे या नहीं बसेंगे, ठीक है, तो यहाँ density निकालने का क्या है, कि पर square kilometer में जितने लोग रहते हैं, उस आबादी को उस area की density माना जाता है, तो नॉर्मल अगर हम पूरे दुनिया की निकालें, तो 51% 51 अदमी पर square kilometer के अंदर रहता है, यह एक common वो निकलता है, आकड़ा हमारे पास में, Factor Affecting Distribution of Population, Geographical Factors, Tropography, People always prefer to live on plain rather than mountains and plateaus, because these areas are suitable for the farming, manufacturing and service activities, The Ganga Plains are the most densely populated area of the world, while mountain-like Andes, Alpas and Himalayas are separately, sparsely populated climate, अब देखिए, ऐसे effect करने वाले कारण, ऐसे factor जिनकी वज़ा से distribution of population जो है, वो affect होती है, इसका क्या मतलब है, कि क्या कारण है, कि कहीं बसावट ज़्यादा है, और कहीं कम है, तो उनमें सबसे पहला कारण जो है, वो है आपका Tropography, Tropography का मतलब है, कि देखा जाता है, कि आप कहां पे ज़्यादा जो एक survey या एक आकड़ा देखा गया, डाटा देखा गया, उसके हिसाब से यह जाना गया कि लोग प्लेन या मैदान के इलाकों में बसना ज्यादा पसंद करते हैं, बजाए पहाड़ों पे या पठारों पे बसने के, प्लाट्यूज क्या होते हैं, पठार होते हैं, ऐसी पत्रीली जमीन जहां घास भी बड़ी मुश्किल से उखती है, ठीक है, तो लोग क्या प्रफर करते हैं, जैसे गंगा का प्लेन से हैं, आपने जितना भी पुराना प प्रिग्जन है, जहां से गंगा बहती है, आपका बंगाल की बे ऑफ बेंगॉल तक जाने के लिए, उसी एरिया के लिए ज्यादतर फाइट हुई है, ज्यादतर लोगों ने वहां पे कबजा करने के लिए अपना खून बहाया है, क्यों यह उपजाओ एरिया है, और इस ए बेल्ट में जादा हुए है, तो यहां के लोगों को लूटा भी सबसे जादा गया है, मारा भी सबसे जादा गया है, उसका रीजन यही है कि यह जगा कैसी है, प्लेन है, यहां खेती बाड़ी भी अच्छी हो रही है, कारवया पार भी अच्छा हो रहा है, इसलिए, यहां का दुखा कोई दिखेगा आपको कहां बसेंगे जहां पर मैदान का इलाखा है सेकिंड रीजन क्या है क्लाइमेट यानि मौसम पीपल यूजली अवाइड एक्स्ट्रीम क्लाइमेट्स डाट आर वेरी होट और वेरी कोल्ड लाइक सहारा डेजर्ट पोलर रीजन्स ऑफ रश पसंद नहीं करते उसके बाद है सौइल मिट्टी फर्टाइल सौइल प्रोवाइड स्यूटेबल लैंड फॉर एक्री कल्चर फर्टाइल प्लें सच एज गंगा एंड ब्रह्मापुत्र इन इंडिया हवांगी च्यांग ज्यांग इन चाइना एंड नाइल इन एजिप्ट आर डेंसिली पॉपुलेटर ठीक है इनी की पहले आपने पढ़ा नदी घाटी सब्वेताएं नदियों के पास ही सब्वेताएं बसीं क्यों क्योंकि पानी जो है वो एक एसेंशिल चीज है हर उसके लिए इंसान हो जानवर हो पेड़ पौदे हो जहां पानी रहेगा उसके आसपास ही यह सबसे ज़्यादा फलते फूलते हैं तो इसलिए आप देखो सिंदु घाटी सब्वेता सिंदु नदी किनारे है इसी तरह से मिस्त्र की जो सब्वेता है नील नदी के किनारे है मैसो पटैपियन सब्वेता है यह सारी नदियों के किनारे की ही सब्वेताएं ह इस में अब बताया कि यहाँ पानी होगा वहां पर सब्यताई विक्सित होती है लोग वहां ज्यादा रहते हैं डिजर्ट के एरिया में कम पॉपुलेटेट लोग रहते कम पोपुलेशन होती है मिनरल्स एरिया विद मिनरल डेपोजिट आर मोर पॉपुलेटेट डाइमन माइन्स ऑफ साउथ अफ्रीका एंड डिसकोवरी ओफ ओईल इन मिडल इस्ट लैंड लीड टू सेटल सेटलिंग ओफ पीपल इन दीज एरिया मिनरल्स हैं कहीं खनीज मिल रहा है तेल मिल रहा है ही इसी जगहें यह पिरूण्य को रेसी जगहें जहांपे खाने हैं तो वहां पे भी लुवज बस्ते हैं क्यों कि उनको रोजगार मिलता है और जहां पे इस तूरा क्यों रहेगा तो बाकी की चीजमें बगाए अनुको मिल जाती ऊनुसल कल्चूरल एंड एकनॉमिक सामाज कि कहीं कलचule हुए संस्कृतिक और इकोनोमिक फैक्टर यानि आर्तिक देखिए मैं बार बार लोगों को बोलती हूं मैं हांपने हर चैप्टर में इकोनोमिक का मतलब आप एकोनोमी जरना थे इकुनोमी पहला impression यह जाता है कि अगर इसने कपड़ों पर इतना खर्चा किया है इसकी financial condition अच्छी होगी means इसकी economic condition strong होगी कोई आदमी है बिल्कुल फटीचर है पैसे नहीं है उसके पास में लेकिन फिर भी उसने उधार लेके या कुछ भी करके अपना impression ऐसा बनाया है बढ़ा बढ़ उसके उलट कोई आदमी है जिसके पास बहुत जमीन है लेकिन वह साधारन कपड़ों में बैठा हुआ है कुर्ता पजामा पहना हुआ है और अभी रिक्षे से उतरा है तो देखने वाला उसके लिए क्या अजियूम करेगा अंदाजा लगाएगा कि यह गरीब आदनी है इ उसके कपड़ों को उसकी गाड़ी को उसके हाव भाव को हम एनलाईज करते है ठीक है तो एकुनोमिक कंडिशन मतले पैसे की कंडिशन अर्थ व्यवस्ता अर्थ का मतला वह पैसा ठीक है Social areas of better housing education and health facilities are more densely populated that is Pune अब यहां पे क्या है जो social area है जहां पे अच्छे houses बने हैं अच्छे घरों की विवस्था है अच्छी education की विवस्था है अच्छे hospital है ठीक है तो वहां पे क्या होंगे लोग जादा रहेंगे इसका एक उधारन इनोंने Pune दे दिया इसका एक उधारन दिल्ली भी है, मुंबई भी है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं, जहां पर अच्छी एजुकेशन है, हेल्थ की भी अच्छे होस्पिटल हैं, बड़े-बड़े, तो लोग वहां पर बसना प्रेफर करते हैं, cultural, places with religion or cultural significance attract people, वारनसी, जेरुसलम and Vatican City are some examples, cultural का मतलब आप किसी कल्चर को फॉलो करते हैं, सपोज आप हिंदूइजम को फॉलो करते हैं, ठीक है, तो हमारे हिंदूइजम में क्या है कि हर दूसरे महीने में, हर महीने में कोई ना कोई तीज तेवार होता है, और कुछ बड़े तेवार होते हैं, तो जहां जिस तरह कि अगर मालो आप एक हिंदू कम्यूनिटी के अंदर में रह रहे हो, और वहां दिवाली मना रहे हो, तो आपको अपने वन वाली फीलिंग आएगी, तो आप ऐसी जगा को प्रिफर करोगे, आप क्रिश्यन हो, और आप क्रिस्मस मना रहे हो, या कुछ ऐसा बना रहे हो, जो क्रिश्यनों का तेवहार है, तो और उस एरिया में क्रिश्यन्स जादा हैं, तो आप उसको सेलिब्रेट करोगे, तो आपको उसके लिए बहुत अच्छी फीलिंग आएगी, इसलिए कि आप अपने घर में ही हो, जैसे अपने लोग पर लोग बसना प्रफर कर सकते हैं, करते हैं, या करेंगे ही, या जाएंगे ही, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि वेटिकन अगर देखा जाए, तो वेटिकन इतनी बड़ी, अपने आप में वो एक अलग देश भी है, लेकिन दिल्ली से बड़ा नहीं है, तो दिल्ली म अबर ओपीपल आर अट्रेक्टेड टू दीज एरियाज ओसाका इन जापान और मुंबई इंडिया और टू डेंसिली बॉपूलेटेड एरियाज एकोनोमिक मैंने बताया ना, एकोनोमिक का मतलब है पैसा, पैसे से जुड़ी वेवस्ता एकोनोमिक कंडिशन है, ठीक है, तो जहां इंडस्ट्रियल एरियाज है, जहां बहुत सारी इंडस्ट्री लगी है, आपको पता है, मुंबई में टेक्स्टाइल की इंडस्ट्री बहुत जादा है, ठीक है, इस तरह से बहुत सारे एरियाज है, जैसे कानपूर में लेदर इंडस्ट्री बहुत जादा है, बैंगलॉर है तो बैंगलॉर में आई टी इंडस्ट्री बहुत है सिलिकन स्मॉल इंडियन सिलिकन वैली बहुत ज्यादा है तो जो लोग जिस चीज से रिलेटेड है उनको जिस काम की तलाश है वह काम जहां उन्हें मिलेगा वह उस एरिया में बस जाएंगे जाके लोग पैसा कमा सकते हैं तो खर्चा भी करेंगे और जब खर्चा करेंगे तो उनका लिविन स्टैंडर अपने आप ही अच्छा हो जाएगा आप उसे एक अथी लाइफस्टाइल जीने वाले परसन के अंदर काउंट करोगे इसमें ओसाका जापान में और मुंबई इंडिया में ऐसे दो एरिया बताए हैं जो बहुत जादा घने एरिया है ठीक है पॉपुलेशन चेंजे नेक्स्ट पार्ट में हम यहां से आगे पढ़ेंगे कि पॉपुलेशन चेंज क्या है कैसे होता है इसके बारे में यह फास्ट पार्ट है आसका यहीं तक और अगर कोई भी द है ठूह हैा रहित कि चैंजे लिए यहां से इसकfat है आसका गारे में